एक गुरू ने अपने आश्रम के सभी सिस्यों को देश के सबसे बड़े विश्विध्याले में अध्यन और ग्यान प्राप्ति के लिए यात्रा में भेजा था अध्यन का समय पूरा होने पर एक को छोड़कर बाकी सभी सिस्य आस्त्रम में गुरू के पास वापस आ गए गुरू बिश्विध्याले से वापस लटे सिस्यों के ज्यान और सास्त्र अध्यन को देखकर और उनके बारे में सून कर बड़े प्रसन्य थी सिस्यों ने बहुत सारे सास्त्रों पर ग्रंथों को कंठस्त कर लिया था कुछ महिनों बाद वैं पीछे छोटा हुआ सिस्य भी आस्त्रम वापस आ गया गुरू ने कहा तुम सबसे बाद में आये हो इसका मतलब तुम सबसे ज़्यादा सीख कर आये होगे कुछ सिस्य ने कहा मैं कुछ सीख करनी आया हूँ बलकि आपने जो सिखाया था उसे भी भूला आया हूँ इससे जाता निरासा चनग उत्तर गुरू के लिए और क्या हो सकता था उस दिन के बाद से गुरू की नजरों में उससी के प्रतिशने और सम्मान थोड़ा सा कम हो गया था उस दिन के बाद से उससी को आसरम के सबसे उपेट चीत और मुश्किल कामों को करने के लिए दिया जाता था ऐसे ही कुछ दिन गुजरे फिर एक दिन वैससी दोपहर में गुरू की मालिस कर रहा था पीट की मालिस करते वक्त अपने आप ही उसके मुँसे निकल गया मंदिर तो बहुत सुंदर है लेकिन अंदर भगमान की मूरत नहीं है यह सब्द सुन गुरू के क्रोध का ठीकाना ना रहा निश्चित रूप से ही यह सब्द गुरू के लिए ही कहे गए थी उनके उस सुंदर सरीर को ही सिस्से ने मंदिर कहा था गुरू के क्रोध को देखकर सिस्स जोर जोर से हसने लगा ये ऐसा था, मानों किसी ने आग में ही घिडाल दिया हूँ रोध में आकर गुरू ने अपना अपमान करने की आरोप में उस सिस्षी को आस्रम से बाहर निकाल दिया फिर एक रोज गुरू अपने कक्च में बैठ कर सास्त्रों का ध्यन कर रहे थे तभी अनायास ही कहीं से आकर वहसी से गुरू के समक्च बैठ गया गुरू सास्त्रों का ध्यन किये जा रहे थे और वह चुप चाप बैठा सुन रहा था तभी एक जंगली मधुमक्खी कक्च के अंदर आकर बाहर जाने का रास्ता खोजने लगी द्वार तो अभी खुला ही था वही द्वार जहां से वह अंदर आई थे लेकिन वह अंदी होकर ब्यर्थ ही बंद खिर्की से बाहर जाने का प्रयास कर रही थी इस ब्यर्थ प्रयास में वह बार बार खिर्की से टकरा कर खुद को घायल कर रही थी उसकी लगातार भिन भिनाहट कक्च के सांत वातावरण में गोंज रही थी। तभी अचाना की वह से सिखड़ा हुआ और जोर से चिलाते हुए उस मधुमक्खी से बोला अरे ना समझ वह द्वार नहीं दिवार हैं। जरा रुक और देख वाबस जाने का भी द्वार वही है जहां से तो अंदर आई थी। उस मधुमक्खी ने तो नहीं परनतो उस गुरु ने इस बात को सुना और उसे द्वार मिल गया। उसने पहली बार उस सिख़ी आखों में बड़े ध्यान से देखा और उसने पाया कि यह सिर से अब वह इंसान नहीं था जो यात्रा में गया मैं आज महसूस कर पा रहा हूं कि मेरा मंदिर भगमान से खाली है। अगर उस द्वार को पाना चाहते हो तो पहले वही करो जो वह मधुमक्षी कर रही है। गुरु ने देखा कि वह मधुमक्षी अब कुछ नहीं कर रही है। वह बस सांती से दिवार पर बैठी हुई है। उसने देखा, समझा, महसूस किया और जागा। उसे ऐसा लगा जै सारी खोज खत्म हो जाती है तो चित सांत हो जाता है और सांत वस्तुने चित ही वह द्वार है। गौतम बुद्ध ने भी अपने उपदेशों में कहा है कि चित का सांत होना ही खुद को जानने की दिशा में बढ़ाया गया पहला कदम है। गौतम बुद्ध ने अपने इसका मतलब यह है कि हमें अपने माइंड के थिंगिंग प्रेटर्ण को प्रैक्टिस के थ्रू ऐसे रिडिजाइन करना है कि यह एक थौट प्रडूसर नहीं बलकि थौट अबजरवर के तरह कारे करें यह किसी चीज को देखकर उसके बारे में धाना बनाने की बजाएं सिर् बुद्र के पास आया और बोला बुद्ध मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सुना है कि तुम बहुत बढ़े आत्म ग्यानी हो तुम सबके प्रश्णों के उत्तर देकर उन्हें संतुष्ट कर देते हो मेरे भी कुछ प्रश्ण है जिनके उत्तर मैं बरसों से खोज रहा ह लेकिन मुझे मिले नहीं, यदि तुम मेरे प्रश्णों के उत्तर दे, मुझे संतुष्ट कर सके, तो मैं मान जाओंगा कि तुम बहुत बढ़ आत्मिग्यानी हो, बुद्ध ने मुस्कुराते हुए कहा, मौलुक बुद्र, क्या तुम सिर्फ अपने प्रश्णों के उत्तर पाना चाते हो, या उत्तर पाने के बदले में कुछ खोना भी चाते हो, यह सुन मौलुक पुत्र ने बड़े गर्ब से कहा, मैं एक छत्री हूँ, और छत्री कुछ खोने से कभी नहीं डरता, आप बस बताईए कि क्या देना है, बुद्ध ने कहा, एक बार फिर सोचलो मौ यह मेरा बचन रहा, यह सुन मौलुक पुत्र थोड़ा सा घबराया, क्योंकि एक बार के लिए जान दे देना आसान होता है, क्योंकि यह तो सिर्फ कुछ चणों की बात होती है, ऐसे ऐसे जहर हैं, कि तीन सिकेंड में प्रान निकल जाते हैं, इसके लिए कि एबल एक बार साहस चुटाने की जरूरत पड़ती है, लेकिन एक साल तक सांत रहना, यह तो बहुत मुस्किल काम है, क्योंकि इसमें हर रोज खुद से लरना पड़ेगा, खुद के विचारों से लरना पड़ेगा, जो देखने में तो असान लगता है, लेकिन है बड़ा मुस्किल, कई साल बीटने के बाद, बुधने का, पूछो मौलक पुद्र, क्या प्रश्न से तुम हरे, मौलक पुद्र जोर से हसा, और बोला, क्या पूछों, अम मेरे अंदर, कोई प्रश्न रही ही नहीं, मुझे मेरे सारे प्रश्नों के उत्तर मिल गई, गौतम बुद्र जब इंसान के चितिसांत होता है, तो उसके सारे प्रश्नों के उत्तर, उसे अपने अंदर ही मिल जाते हैं